ठीक है, मेरे साथ यहाँ राजनीतिक विश्लेषक प्रोफेसर रविकांत जी भी हैं। रविकांत जी, मैं बीएसपी की मैं थोड़ा स्थिति समझना चाहूँगी, ना एनडीए के साथ ना विपक्ष के साथ, तो किधर है बीएसपी? किस तरह से अब वो 2024 की इस लड़ाई को देख रही है? अकेले चलना तो चाहती है, एकला चलो का नारा तो दे रही है, लेकिन कैसे इस जंग में अपने आप को बनाए रखेगी?
देखिए पूजा जी, मुझे लगता है कि मायावती भी वेट एंड वॉच की पोजीशन में है और उनके लिए सारे ऑप्शन खुले हुए हैं। वो कांग्रेस के साथ भी जा सकती हैं और संकेत कभी-कभी ऐसा भी मिलता है कि पोस्ट पोल इलेक्शन में वो हो सकता है कि मोदी जी के साथ भी खड़ी हो जाए। इस तरह के संकेत मिलते हैं उनके कभी ट्वीट से, क्योंकि वो कांग्रेस पर भी उतना ही प्रहार करती हैं। लेकिन इसमें कोई दो राय नहीं है कि बीएसपी को अब अभी उस तरह से कमज़ोर नहीं आंका जा सकता है। तेरह फीसदी वोट था पिछले विधानसभा चुनाव में। ये बात ज़रूर है कि उनके पास केवल एक ही विधान विधानसभा की सीट है और वो भी आ, उस प्रत्याशी के अपने बलबूते है। लेकिन जो उनका कोर वोटर है जाटव, वो अभी मायावती के साथ इंटैक्ट है और इसीलिए विपक्ष की एकता में वो बहुत महत्वपूर्ण है। लेकिन तेईस तारीख को जो पटना में बैठक होने जा रही है उसमें शायद वो नहीं जा रही है, उनका कोई नुमाइंदा नहीं जा रहा है। लेकिन मुझे लगता है कि नीतीश कुमार हो या कांग्रेस पार्टी हो, ज़रूर उनसे बात कर रही होगी। और बीएसपी की भूमिका उत्तर प्रदेश में अभी भी बेहद महत्वपूर्ण है। वो बात अलग है कि आज जो अखिलेश यादव पीडीए बोल रहे हैं तो इसका मतलब है कि दलित कॉन्स्टिट्यूंसी को भी वो अपने साथ जोड़ रहे हैं, वही अर्थमेटिक है। और उस हिसाब से अभी कहा भी एक पूर्व वक्ता ने कि उस हिसाब से तो अस्सी सीटें वो जीत सकते हैं, लेकिन चुनाव अर्थमेटिक से नहीं, केमिस्ट्री से जीते जाते हैं। ज़मीन पर क्या वो केमिस्ट्री मौजूद है? मुझे लगता नहीं। इसमें कोई दो राय नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी ने अति पिछड़ी जातियों में अपना जनाधार बहुत मजबूत किया हुआ है और जो ओबीसी की किसान जातियां हैं वे बेहद संजीदा हैं, लड़ती भी हैं, आरक्षण का सवाल उनमें बहुत ज़्यादा है और वो सड़क पर आकर के संघर्ष भी करती हैं। लेकिन अखिलेश यादव या उनके जो प्रवक्ता भी बैठे हैं, उन्होंने कहा कि आरक्षण को लेकर के भारतीय जनता पार्टी इस तरह का काम कर रही है, तो कब अखिलेश यादव सड़क पर उतरे हैं? एक दौर होता था जब मुलायम सिंह हल्ला बोल करते थे और पूरी पार्टी सड़क पर उतरती थी, लेकिन पिछले आप कई सालों में देखिए कि अखिलेश यादव ने सड़क पर उतर करके कोई उस तरह का प्रदर्शन किया हो। यही हालत मायावती की भी है, उन्होंने भी ट्वीट से ज़्यादा कोई राजनीति नहीं की। दलितों का उत्पीड़न कितना बढ़ा, और अभी जो भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता कह रहे थे कि साहब पौने तीन करोड़ जो डिक्की कह रही है कि दलितों को लोन मिला, लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि एनसीआरबी के आंकड़े ये कहते हैं कि डेढ़ सौ फीसदी दलितों के उत्पीड़न बढ़ा, उसी में कुपोषण का शिकार कौन लोग हो रहे हैं, गरीबी रेखा के नीचे कितने दलित चले गए हैं, ये उन्होंने नहीं बताया। ये जिस दिन वो ईमानदारी से स्वीकार कर लेंगे, मुझे लगता है कि उस दिन उनकी राजनीति खत्म हो जाएगी।
भारतीय जनता पार्टी का जनाधार क्या है? वही दलित और पिछड़े हैं। जो उनका सवर्ण कोर वोटर है वो वोट कर, करने कितना जाता है। भारतीय जनता पार्टी की जो अपनी विभाजन की राजनीति है, और मैं तो ये भी कहूँगा कि अखिलेश यादव ने जो नारा दिया है वो उनके इर्द गिर्द कौन लोग हैं, कौन उनको सलाह दे रहे हैं कि जब वो कहते हैं कि 80 जीतना है तो ये वहाँ से योगी आदित्यनाथ इसको पकड़ेंगे और वो यही करेंगे कि देखिए ये 80 को हराने की बात कर रहे हैं। माने जब हम 80 और 20 की बात कर रहे थे तो वो कहीं ना कहीं इसमें सांप्रदायिक ध्रुवीकरण करने की कोशिश करेंगे। अखिलेश यादव को शायद ये भी अंदाज़ा नहीं होता है कि हम जो नारा दे रहे हैं या जो हम बात कर रहे हैं उसको BJP कैसे इस्तेमाल करेगी। और दूसरा, अभी जो विपक्ष के दल हैं वो BJP से लड़ने के लिए आपस में एक तरह से धींगा मुस्ती कर रहे हैं, आपस में वो जो प्रेशर पॉलिटिक्स है वो कर रहे हैं। लेकिन मुझे उम्मीद है, जैसे ऋषि जी ने कहा कि आगे चल करके ये आप एक गठबंधन देखेंगे, हाँ उसमें मायावती होंगी कि नहीं होंगी ये तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन एक मजबूत गठबंधन जरूर 2024 के लोकसभा चुनाव में दिखाई पड़ेगा और जो बेहद संजीदा होकर के भारतीय जनता पार्टी को टक्कर देगा, क्योंकि जमीन पर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ महंगाई, बेरोजगारी और भी तमाम ऐसे मुद्दे, वो भ्रष्टाचार की बात कर रहे थे, लेकिन सबसे ज़्यादा इल्ज़ाम आजकल भारतीय जनता पार्टी पर लग रहे हैं मध्य प्रदेश में और कर्नाटक में, तो एक बड़ा वो मुद्दा था। तो ये जो बुनियादी सवाल हैं वो सवाल भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किल में डालेंगे और विपक्ष की एकता अगर मजबूत हो गई तो फिर ये जो नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी की राजनीति है उसको शिकस्त भी खानी पड़ सकती है।
ठीक है, ठीक है, मजबूत गठबंधन अब क्या होगा? अब इसमें बीएसपी तो वेट एंड वॉच की स्थिति।